नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करते हैं फिर से कोविड 19 के बारे में, देश की क्या हालत है और कोविड 19 की प्रभाव देश में कितना, कितने जोर से जारी है और क्या हमारे पास कुछ खुशखबरी है क्या इस महामारी के ऊपर। तो पहली बात तो मैं बताना चाहूंगा कि खुशखबरी नहीं है। क्यों हम ये भी बात कह रहे हैं? क्योंकि इस वक्त हमारा जो दुनिया में जिस रफ्तार से कोविड 19 बढ़ रहा है उसमें सबसे आगे इस वक्त हम हैं नए केसेस में और नए डेथ्स भी। मतलब पिछले 24 घंटे में जितने लोग दुनिया में बीमार पड़े हैं सबसे ज्यादा कोविड 19 की केसेस हमारे यहां से निकली है और जितनी मौत हुई है इस पे भी हम टॉप पे है इस वक्त। इसका मतलब यह है कि दुनिया में अगर कोविड 19 की एपिसेंटर की बात करें तो पहला नाम हमारा इसमें है। ये नहीं कि सबसे ज्यादा लोग हमारे यहाँ बीमार पड़े हैं, उसमें अमेरिका, ब्राजील हमसे आगे हैं, क्योंकि आप जानते ही हैं कि अमेरिका में टोटल केसेस इस वक्त 5 मिलियन से ज्यादा है, ब्राजील में 3 मिलियन से ज्यादा है और हमारे यहाँ अभी 2 मिलियन से ज्यादा है। 22 लाख लोग करीब इसकी बीमारी में इस वक्त गिरफ्त में हैं। पर अगर रफ्तार देखी जाए कितने लोग इस वक्त हर रोज इस पे बीमार पड़ रहे हैं, तो हमारा संख्या इस पे सबसे आगे है। इसीलिए हम कह रहे हैं कि हिंदुस्तान इस वक्त कोविड 19 का नया एपिसेंटर बन चुका है। इसके साथ साथ साउथ अफ्रीका भी काफी तेजी से बढ़ रहा है, पर साउथ अफ्रीका को अगर देखें, South Africa, Colombia, Peru, Mexico, इन सब देशों में रफ्तार जरूर है, पर हमारे जैसा तेजी से रफ्तार नहीं है। अमेरिका का रफ्तार इस वक्त है, पर उसकी सैतालीस हजार, अड़तालीस हजार लोग कल बीमार पड़े हैं, जबकि हमारे यहाँ पिछले 24 घंटे में कल इसका मतलब 62,000 लोग इस पे बीमार पड़े हैं।
और ब्राजील इसकी और भी नीचे है, करीब बाईस हजार लोग इसमें बीमार पड़े हैं। तो इन सब चीजों को देखते हुए हमारा इसमें कोई संतुष्टि नहीं है इसको कहने में कि महामारी इस वक्त हमारे यहाँ जारी है, और बल्कि दुनिया के अगर सब मुल्कों को देखें तो हम इस वक्त उन सब मुल्कों से आगे हैं जितने लोग पिछले 24 घंटे में बीमार पड़े हैं, इनकी जो जिनकी मौत हुई है। हमारे यहाँ पर और भी कुछ चीजें आपको बताना चाहूंगा। अगर आप देखें जिसको कहा जाता है कि हमारा एक्टिव केसेस, एक्टिव केसेस की अगर आप रफ्तार देखेंगे तब आप देखेंगे कि एक्टिव केसेस में जो रफ्तार है हमारा लगातार जारी रहा है। इसका मतलब कि अगर एक्टिव केसेस गिरता है, इसका मतलब जो नए लोग बीमार पड़ रहे हैं उससे जितने लोग ठीक हो रहे हैं उनका संख्या ज्यादा है, जो ठीक हो रहे हैं उनका संख्या ज्यादा है, जो लोग बीमार पड़ रहे हैं कम है। अगर ये होगा तो एक्टिव केसेस की ग्राफ नीचे की तरह जाएगी। इसका मतलब हर रोज कुछ कम लोग बीमार नजर आएंगे और धीरे-धीरे हम आशा कर सकते हैं कि एक्टिव केसेस के जब घर गिरता जाएगा तो एक वक्त में ज-, जाके इस एक्टिव केसेस गिरते गिरते जीरो के आसपास आ जाएगा। पर अगर हम देखें तो अप्रैल से लेकर आज तक एक्टिव केसेस की संख्या आप देखिए बढ़ता ही गया है और बढ़ने की रफ्तार में खास फर्क नहीं है। ये हम बहुत बार कह चुके हैं कि अगर हम कोविड नाइनटीन की केसेस देखते हैं, जैसे ये देखिए दूसरे मुल्कों की है जो सबसे ज्यादा टोटल केसेस जिनकी है, अगर वो देखें तो देखेंगे थोड़ी सी फ्लैटनिंग उनकी दिखती है। अमेरिका की थोड़ी सी फ्लैटनिंग है, फिर भी ग्राफ ऊपर जा रही है पर थोड़ी सी फ्लैटनिंग है। ब्राजील की भी थोड़ी सी फ्लैटनिंग दिखती है, जबकि इन देशों में हम जानते हैं कि हालत काफी खराब है। हमारी ग्राफ देखिए लगातार वही रफ्तार से बढ़ रही है। पिछले 90 दिन में हमें इस रफ्तार में कोई फर्क नजर नहीं आ रहा है। इसका मतलब हमारे यहाँ पर बढ़ने की रफ्तार जो है वो लगातार वही रहा है और दूसरे देशों में उस रफ्तार में कोई कमी आई है। देख लीजिए ये है नए केसेस पिछले 24 घंटे में, इसको हम 7 दिन की एवरेज बनाते हैं और उसको देखेंगे तो देखिए अमेरिका की नए केसेस की संख्या धीरे-धीरे घट रही है और हमारा संख्या लगातार नए केसेस की बढ़ी जा रही है और यही हमारे लिए सबसे चिंता की बात है। ब्राजील की संख्या भी थोड़ी सी उसमें नीचे आने की दिख, देख रहे हैं हम। तो दूसरे जितने मुल्क इस वक्त काफी बीमार नजर आ रहे हैं, उनकी संख्या अगर आप देखेंगे तो देखेंगे कि बहुत कम ही मुल्क है जिनकी लगातार उनकी ग्राफ इस तरह से कंसिस्टेंट ऊपर जाती हुई दिखती हो। इटली का एक वक्त कम हो गया था, इटली में फिर थोड़ी सी बढ़ोतरी दिखाई पड़ रही है, पर देखिए इसके पहले इटली की ग्राफ काफी नीचे आ गई थी। ये नए इन्फेक्शंस की हम बात कर रहे हैं, उनके इस वक्त नए इन्फेक्शंस करीब साढ़े तीन सौ की है और हमारी देखिए इस वक्त सत्तावन हजार के लगभग इसके पास हम हैं। तो ये देखते हुए हमें नहीं, हम उन करीब उस पे हम फिफ्टी नाइन थाउजेंड, उनसठ हजार के पास है हम। तो ये सब देखते हुए हमको मानना पड़ेगा इस वक्त जो हमारी स्थिति है काफी नाजुक है और इस पे कोई खुशी नहीं है इस बात की कि हमारा पूरा पॉपुलेशन को देखते हुए ये बहुत ज्यादा नहीं है। ये खुशी हमें नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इस रफ्तार से अगर ये बढ़ता गया तो हम धीरे-धीरे दुनिया में सबसे ज्यादा बीमार देश कोविड नाइनटीन में से आएंगे। अभी हमारा स्थान अभी इसमें तीसरे नंबर पे है, पर इस रफ्तार जारी रहा तो हम ब्राजील को करीब पंद्रह बीस दिन में ओवरटेक शायद कर लेंगे और एक वक्त जाके अमेरिका को भी ओवरटेक कर लेंगे। हमारा डबलिंग रेट क्या है? डबलिंग रेट अभी करीब तेईस या चौबीस दिन में हमारा डबल होता है नंबर्स। इसका मतलब अगर अभी हमारा नंबर है टू पॉइंट टू मिलियन, बाईस लाख का लगभग अगर हमारा नंबर है, तो इसका मतलब है हमारे करीब साढ़े च-, साढ़े चार मिलियन के लगभग हम पहुंच जाएंगे अगले चौबीस पच्चीस दिन में। और यह अगर इसी रफ्तार बढ़ रहा तो हमारा दो महीने में हम दुनिया में सबसे ज्यादा बीमार देश में गिने जाएंगे, क्योंकि हम अमेरिका को उस वक्त ओवरटेक कर लेंगे। तो यह जो कड़ी सच्चाई है, इसको छुपाने के लिए हमारी सरकार यहाँ पर लगी हुई ये कहना कि ये बहुत बड़ी चीज नहीं है, इतने लोग बीमार पड़े हैं, ये हमें देखना चाहिए कितने मर रहे हैं, हमारे मौत की संख्या हमारे यहाँ कम है। तो पहली बात, मौत की संख्या हमारे यहाँ जरूर कम है। क्यों कम है? क्योंकि आप जानते हैं साठ के ऊपर जब होते हैं, आपकी, आपकी उम्र साठ के अगर ऊपर हो गया, सत्तर के ऊपर हो गया, अस्सी के ऊपर हो गया, तो अगर तब आपको कोविड नाइनटीन होता है तब आपको मौत की संभावना, सीरियस केस और मौत की संभावना बढ़ती है। तो हमारे यहाँ पर एक खासियत है कि हम सबसे यंग मुल्कों में से हैं। इसका मतलब कि हमारे जो मीडियन एज कहते हैं, मीडियन एज या एवरेज एज जो भी कहिए, अलग-अलग थोड़ी सी चीज है, उसमें हिंदुस्तान काफी नीचे है। इसका मतलब हमारा करीब 26-27 के बीच है मीडियन एज, जो कि इटली में वो करीब 44-45 के लगभग था। तो जितना बूढ़े लोग एक देश में होंगे तो उसका मीडियन एज उतना ज्यादा होगा, जितने यंग लोग होंगे तो उनका मीडिया मीडियन एज कम होगा। जब मीडियन एज कम होता है इसका मतलब यंग लोग ज्यादा हैं। यंग लोगों को बीमार पड़ना तो उसी रफ्तार से होता है जैसे बूढ़े लोगों का भी होता है, पर उसमें से ज्यादा परसेंटेज लोग ठीक हो जाते हैं। हमारे यहाँ यंग लोग काफी बीमार पड़ रहे हैं, ऐसा नहीं कि नहीं पड़ रहे हैं, उसमें से कुछ लोगों की सीरियस केसेस भी निकल रही है, कुछ की मौत भी हो रही है। पर अगर उसको बड़े पैमाने पे देखें तो 100,000 अगर यंग लोग बीमार पड़ते हैं तो उनमें मौत अगर होता है तो 0.1% से कम होता है। पर वही अगर 100,000 लोग बूढ़े लोग बीमार पड़ते हैं उनकी डेथ रेट 6 से 10% से तक हो सकती है। और अगर 80 के ऊपर आपका ज्यादा उम्र हो गया तो हो सकता है कि 20 से 25% लोग उसमें उसको मौत के शिकार हो सकते हैं। तो हमारे यहाँ पर मौत कम होने इसीलिए है कि हमारे यहाँ पर यंग लोग, हमने इस पे कैलकुलेशन हमने एक बार की थी कि वही अगर डेथ रेट पर ये जो आपका इन्फेक्शन टू फेटलिटी रेट अगर हम चीन के लिए या इटली के लिए उसको लेके अगर वही death rate into death to infection rate माने तो हमारे यहाँ अगर होता है, उनके यहाँ अगर 2.5% होता है तो हमारे यहाँ कितना निकलेगा। तो उस कैलकुलेशन के मुताबिक हमारे यहाँ पर 0.6% डेथ रेट होएगा। और यही फिगर्स करीब करीब हम इस वक्त देख रहे हैं। तो 1% तक हमारा अगर डेथ रेट चला गया तो इसका मतलब एज का करेक्शन अगर हम करें, जिसको कहेंगे डेमोग्राफिक करेक्शन अगर करें, तो वो हमारे लिए ज्यादा है कि मतलब दुनिया में जितने लोग बीमार, जितने लोग मौत की शिकार बन रहे हैं कोविड-19 में जिन मुल्कों में, तो हमारे वहां पर परसेंटेज 0.6 से ज्यादा हो गया। इसका मतलब एज करेक्ट करने के बाद हमारे यहाँ मौत की हार ज्यादा हो रहा है, ये देखना है। दूसरी बात जो दूसरे लोगों ने भी कहा है कि हमारे यहाँ डेथ की रजिस्ट्रेशन कितनी होती है, 70% 75% से डेथ रजिस्ट्री होती नहीं है। और इस वक्त क्योंकि कोविड-19 शहर के बाहर भी फैल रहा है, वहां पर हमारी डेथ रजिस्ट्री ज्यादा काम नहीं करता है, इसीलिए उसका भी एक करेक्शन करना पड़ेगा। बहरहाल ये बात है, साफ बात है कि इससे कोई संतुष्टि नहीं होनी चाहिए कि कोविड-19 क्योंकि हमारे यहाँ पर fatality, infection to fatality rate कम है दुनिया से, इसलिए हमें कोई खुशी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सबसे ज्यादा बीमार मुल्क की तरफ हम बढ़ रहे हैं। और इस वक्त हमारा वहां पर तेजी की अगर हार देखें तो हम सबसे ऊपर है, और जिस रफ्तार से हम चल रहे हैं सबसे बीमार मुल्क भी हम 25-30 दिन में शायद वहां पहुंच जाएंगे। तो 25-30 दिन में तो दूसरी स्थान में आ जाएंगे, चाहे 35-40 दिन में शायद सबसे बीमार मुल्क तक पहुंच जाएंगे। इसीलिए इस खुशी में हमें नहीं रहना चाहिए कि हम मौत के हार में हम अभी भी ठीक ठाक है, हम ठीक ठाक नहीं है। क्योंकि अगर हमारे जैसे मुल्क में पॉपुलेशन जहां ज्यादा है, अगर बहुत ज्यादा लोग बीमार पड़ेंगे, सिर्फ मौत की अगर संख्या देखी जाए तो बहुत बड़े पैमाने पे लोग मरेंगे। तो अगर हमारे यहाँ पर पांच पचास लाख लोग बीमार पड़ते हैं, पॉइंट सिक्स परसेंट, पॉइंट वन, अगर वन परसेंट देखे इसका मतलब पचास हजार लोग मरेंगे। अगर पॉइंट सिक्स परसेंट देखे तो भी चालीस हजार लोग के लगभग मरेंगे। तो ये पैंतीस चालीस हजार लोग जो है मरेंगे अगर, तो ये कम संख्या नहीं है। इसीलिए हमें इस बात पे संतुष्टि नहीं करनी चाहिए कि हमारे यहाँ पर मौत की हार अभी भी कम है। जिस रफ्तार से हम चल रहे हैं उसमें महामारी पर कोई कंट्रोल हमारी हो नहीं पा रही है। उसी रफ्तार से महामारी बढ़ रही है जो पिछले तीन महीने से, तीन महीने के पहले भी बढ़ रही थी। इसीलिए कोई हमें अभी भी कोई ऐसे आसार नहीं आ रहे हैं कि महामारी पे हम काबू भविष्य में पाएंगे। अगर आप मानचित्र देखें, मैप देखें, तो देखेंगे इस वक्त करीब करीब हिंदुस्तान के हर प्रदेश में महामारी काफी फैला हुआ है। डिस्ट्रिक्ट्स की अगर देखें, जो डिस्ट्रिक्ट्स में पहले बीमारी ज्यादा नहीं थी उस पर भी फैलना शुरू हुआ है। शुरुआत हुआ था शहरों से, पर इस वक्त छोटे शहर, शहरों के बाहर की जो इलाका है उन इलाकों में, और उसे धीरे धीरे गांव की तरह के बढ़ रहा है। और खतरा ये बात है कि अस्पताल तो शहर में शायद मिल भी जाएगा, पर छोटे जो शहर है, गांव है, वहां पर अगर कोई बीमार पड़ा तो अस्पताल तक पहुंचना या अस्पताल में कुछ होना भी मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए हमारा हमारी हालत इस वक्त नाजुक है और इसको स्वीकार करके सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए इसके बारे में सोचना चाहिए। और यह जो अभी मंदिर करे, चीन की बॉर्डर की बात करे, चीन की एप्स को बैन करे, इससे महामारी पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। महामारी के लिए सरकार, केंद्र सरकार और जो स्टेट गवर्नमेंट्स है उनके साथ बैठ के अभी भी प्लानिंग की जरूरत है, इस पे कैसे कब्जा पाए। जो हमने पहले कामान दागा था लॉकडाउन का, वो फेल हो चुका है। और वो क्यों फेल हुआ हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। अब क्या कार्रवाई अपनाए, कैसे इसकी मुकाबला करें, इस पर नजर आना चाहिए। क्योंकि अगर यह हम नहीं कर पाएंगे, साफ बात है कि हम महामारी के अगर चलता इस तरह से चलता रहा तो इकोनॉमी आपकी सुधरने वाली नहीं है। तो अगर आपकी इकोनॉमी को सुधारना है, लोगों को नौकरी रोजगार देना है, तो आपको महामारी पे भी काबू पाना बहुत जरूरी है। वैक्सीन अभी भी छह महीना देरी है और आना शुरू भी हुआ, कितने लोगों को मिलेगा, कब मिलेगा, ये भी सवाल है। अब सीरम इंडिया कह रही है कि 100 से 300 मिलियन एक साल में शायद बना देंगे हमारे लिए, हो सकता हाफ ए बिलियन 500 मिलियन डोज भी बना दे। हमारे यहाँ 1.3 बिलियन लोग हैं, इसका मतलब कि उसके सिर्फ 35 टू 40 परसेंट भी इतने रफ्तार से बनाने के बाद भी उसकी कवरेज होगी। तो यह भी हमारा काम है कि वैक्सीनेशन कैसे पूरी देश को तीन या छह महीने के अंदर करा पाए कोविड 19, उसकी पूरी स्कीम होनी चाहिए, उसकी तैयारी होनी चाहिए, उसकी कोल्ड चेन होनी चाहिए और मैन्युफैक्चर करने की इंफ्रास्ट्रक्चर हमें बनाने की जरूरत है। और ये अगर हम कोशिश करें तीन महीना छह महीने में बन सकती है, यह काबिलियत हमारे देश में है, बशर्ते उसकी इस्तेमाल करें। आज के लिए इतना ही। देखते रहिएगा NewsClick और हमारी कोविड 19 की चर्चा।